Hello friends, welcome to Meridian Overseas. Friends, motivation letter motivation letter अपने आप में एक बहुत ज़्यादा वैल्यू रखता है जब भी आप किसी यूनिवर्सिटी में अप्लाई करते हैं। तो यहाँ पर अगर आप मोटिवेशन लेटर को कुछ चीज़ों में ध्यान रखकर बनाएंगे तो आपके एडमिशन के जो चांसेस हैं वो आप कई टाइम्स इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपको मोटिवेशन लेटर बनाते समय किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है। सबसे पहले जब आप मोटिवेशन लेटर बनाते हैं तो सबसे फर्स्ट पॉइंट होता है इंट्रोड्यूस योरसेल्फ। तो इसमें आपको अपना एक बेसिक इंट्रोडक्शन देना है। उसके बाद फिर सेकंड पॉइंट होता है कि आप आ, आपका प्रीवियस एकेडमिक्स, तो उसमें आपको बताना है कि प्रीवियसली आपने क्या क्या अचीव किया हुआ है और कितने परसेंट आपके उसमें मार्क्स हैं। अब यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, अगर आपके मार्क्स उतने ज़्यादा अच्छे नहीं हैं तो आप वहाँ पर अपना सिर्फ ये मेंशन कर सकते हैं कि आपने प्रीवियसली ये स्टडीज़ इतने ईयर में कंप्लीट किया है और वहाँ पर आप अपने मार्क्स को साइलेंटली हाइड कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके मार्क्स अच्छे हैं तो फिर वहाँ पर आप अपना सी जी पी ए या फिर ग्रेड्स भी मेंशन कर सकते हैं। थर्ड वन इज़ आपको इटली के लिए ही आप क्यों इंटरेस्टेड हैं, तो यहाँ पर आपको अपना कीन जो मोटिवेशन है, कीन इंटरेस्ट है टुवर्ड्स इटली एजुकेशन, वो आपको यहाँ पर शो करना है। और आप फर्दर किस स्ट्रीम में जा रहे हैं और आप किस स्ट्रीम में जाने का प्लान कर रहे हैं और उसके लिए इटली ही एज अ बेस्ट प्लेस क्यों है, ये आपको एक पैराग्राफ में डिफाइन करना है। फोर्थ नंबर पे फिर आपको अपना अगर प्रीवियस कोई वर्क एक्सपीरियंस है तो प्रीवियस वर्क एक्सपीरियंस आपको डिफाइन करना है। साथ में आपको अपने प्रीवियस वर्क एक्सपीरियंस की रिलेवेंसी आप जिस भी कोर्स में जा रहे हैं उस कोर्स के साथ शो करनी है। और आपको यहाँ पर ये भी शो करना है कि आपका जो प्रीवियस वर्क एक्सपीरियंस है वो आप जिस भी कोर्स में जा रहे हैं वो किस तरह से आपको एक एक्स्ट्रा एज प्रोवाइड कराने वाला है। नेक्स्ट, सबसे लास्ट में आपको मेंशन करना है कि ये कोर्स कंप्लीट करने के बाद what will be your future plans. तो यहाँ पर आपको अपना एक फ्यूचर प्लान के बारे में आपको एक्सप्लेन करना है और फ्यूचर प्लान को रिलेट करना है कि आपने जो कोर्स कंप्लीट करेंगे आप इटली से, वेदर बैचलर्स और मास्टर्स, वो आपके फ्यूचर प्लान्स में किस तरह से एक मेजर रोल प्ले करता है। तो फ्रेंड्स, ये कुछ पॉइंट्स थे। अगर आप इन सारे पॉइंट्स को कवर अप करेंगे तो आप अपना मोटिवेशन लेटर एक अच्छे वे में प्रेजेंट कर सकते हैं। साथ में अगर आपके पास लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी है तो आप उसको भी अपने मोटिवेशन लेटर में मेंशन कर सकते हैं। यहाँ पर जब आप यूनिवर्सिटी के लिए अप्लाई करते हैं और उसके लिए मोटिवेशन लेटर की रिक्वायरमेंट होती है तो यहाँ पर मेजरली आप कोशिश करिए कि बहुत ज़्यादा डिटेल्स मेंशन नहीं करें। आपको ओवर एक ओवरव्यू देना है अपनी सारी डिटेल्स का या जो भी पॉइंट्स मैंने आपको बताए हैं वो with a certain word limits. तो यहाँ पर आपको देखना है मेजरली कि जो आपका ओवरऑल मोटिवेशन लेटर है वो अराउंड 200 और 400 वर्ड्स के करीब का मैक्सिमम साइड पे होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं। साथ में कुछ यूनिवर्सिटीज़ होती हैं जहाँ पर कैरेक्टर लिमिट होता है। अगर कैरेक्टर्स की लिमिट है तो फिर आपको बेसिकली अपना एक स्मॉल एक introduction that that is my name is this, I was I am looking for this course in this university, और उसके बाद आपका प्रीवियस एजुकेशन आपका हार्डली वन और टू लाइन में, उसके बाद आपका टू टू थ्री लाइन में आपका एक्सपीरियंस, और फिर मेजरली आपको फोकस करना है अपने फ्यूचर प्लान्स में, या आप जो कोर्स के लिए जा रहे हैं वो आपको फ्यूचर में किस तरह से बेनिफिशियल होने वाला है। तो यहाँ पर जो यूनिवर्सिटीज़ है वो मेनली आपका मिनिमम से मिनिमम जो आपका रहता है लेटर, आपका कैरेक्टर साइज़ वो रहता है 800 कैरेक्टर्स का। उसके बाद फिर किसी यूनिवर्सिटी में 1000 कैरेक्टर, किसी में 2000 कैरेक्टर। तो ये आपको चेक करना है, आप जिस भी यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर रहे हैं वहाँ पर मोटिवेशन लेटर के लिए जो कैरेक्टर्स की लिमिट है वो कितनी है। और अगर कैरेक्टर की लिमिट नहीं है तो भी आपको एक उसको वर्ड लिमिट में लिखना है जो कि अराउंड आपका 300 टू 400 वर्ड्स तक हो सकता है मैक्सिमम साइड में। तो फ्रेंड्स, अगर आप इन सब चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो श्योरली आपको एडमिशन सिक्योर करने में काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है आपका मोटिवेशन लेटर। फ्रेंड्स, अभी भी September इनटेक के लिए एप्लीकेशन स्टार्ट हैं, काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ रिसेंटली ओपन भी हुई हैं। तो अभी भी जो स्टूडेंट हैं जिन्होंने अभी तक अपना एप्लीकेशन स्टार्ट नहीं किया है तो आप एप्लीकेशन स्टार्ट करा सकते हैं। उसके लिए आप अपने डॉक्यूमेंट्स हमारे साथ शेयर कर सकते हैं application zero two at meridian dot O R G पे। साथ ही अगर आपके जो भी डाउट्स हैं उसको लेकर के आप हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हैं हमारे Toll-Free नंबर के थ्रू। फ्रेंड्स, ऐसी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस करिए। See in the next video. Thank you.